एक घंटा दस मिनट का क्लिप है, इसका टाइम कितना ले रहे हैं?
पाँच मिनट चालीस सेकंड।
PC से आप संतुष्ट हो?
हम्म।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनोज। दोस्तों स्वागत है आप सभी के मेरे चैनल पे, इसका नाम है ManojVideoMixing point। तो दोस्तों आज मेरा बहुत पुराना सब्सक्राइबर आया हुआ है मेरे पास में, जो कि PC बनवाने के लिए, और वो भाई बिहार से है। उनसे हम पूरा डिटेल्स अभी बात करते हैं। पहले मैं आपको बता दूं कि कौन-कौन सा कंपोनेंट मैं उसके लिए यूज करने जा रहा हूं। उससे पहले दोस्तों चौदह नौ सौ के आप देख सकते हो, pack full seal pack processor है, और इसका फुल टेस्टिंग वीडियो बहुत जल्दी आप लोगों को देखने को मिलेगा, क्योंकि I nine update वाला है और इंटेल वाले ने सारी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर दिया है। आप सभी भाइयों को पता ही होगा। जो मेरे सब्सक्राइबर आए हुए हैं, यानी कि अरविंद भाई, उनके लिए मैं कौन सा कंप्यूटर बनाने जा रहा हूँ। तो चौदह पाँच सौ प्रोसेसर, चौदह कोर बीस थ्रेड का ये प्रोसेसर है और बहुत ही लाजवाब इसका परफॉर्मेंस आपको मिलेगा। और रैम जो मैं यूज करने जा रहा हूँ डी डी आर फाइव बावन सौ मेगा हर्ट्ज सोलह जी बी का। एस एस डी आप देख सकते हो, और का जेन फोर एस एस डी, इसका रीड का स्पीड पाँच हज़ार मेगावाट पर सेकेंड है। जो मैं मदरबोर्ड यूज करने जा रहा हूँ दोस्तों, जो मेरा सबसे ज़्यादा फेवरेट मदरबोर्ड है B seven sixty M D S three A X. इस मदरबोर्ड, ये मदरबोर्ड लाजवाब है, क्योंकि इसके अंदर में आपको हीट सिंक बहुत ही बेहतर मिल जाता है, जिसकी वजह से ये मदरबोर्ड कभी हिट नहीं होता। साथ में आपको वाईफाई ब्लूटूथ साथ में मिलते हैं, ऑन बोर्ड पे आप दो एस एस डी लगा सकते हो। बाकी टाइप सी भी इसके अंदर में आता है, जो कि मेरा सबसे ज़्यादा फेवरेट चीज़ है यार टाइप सी। और पावर सप्लाई जो यूज़ करने जा रहा हूँ दोस्तों, वो साढ़े पाँच सौ वाट का गीगावाट का है, जो कि लो वोल्ट से ये काम करता है, यानी कि सौ वोल्ट से लेकर के दो सौ चालीस वोल्ट के बीच में अगर आपके यहाँ पे बिजली कम ज़्यादा हो रहा है तो आपको स्टेबलाइजर लगाने की ज़रूरत नहीं होगा। जैसे वोल्टेज कम होगा तो अभी भी आपके PC ट्रिप नहीं होगा। अब बहुत सारे भाई मेरे से पूछते रहते भैया जी प्राइस के बारे में, तो मैं प्राइस अभी आपको क्लियर कर देता चल रहा हूँ। बारह चार सौ सोलह G B RAM D D R four के साथ में बनते हैं, उसका कीमत होता है अड़तालीस हज़ार चार सौ रुपये। तेरह पाँच सौ D D R five RAM के साथ में आते हैं और उसका कीमत होता है सत्तावन हज़ार चार सौ रुपये। तो मैं सारे कंपोनेंट को अनबॉक्स करता हूँ, मैं इस PC को बिल्ड करूँगा। उससे पहले भाई से मैं कुछ बात करता हूँ कि क्या, कहाँ से आए हो?
बिहार से, बिहार में सीवान जिला से।
अच्छा, और आपका नाम?
मेरा नाम अरविंद गिरी और गोस्वामी फिल्म्स के नाम से मेरा सब चलता है।
आप स्टूडियो है आपका?
हाँ हाँ स्टूडियो।
ओके, आप मुझे कितने दिन से जानते हो?
लगभग चार सालों से।
चार सालों से। आप मेरे से पहले बार मिल रहे हो?
हम्म, जी।
कुछ तो कारण रहा होगा यार जो आप इतना दूर से मेरे पास में आए हो।
आपका हर एक वीडियो देखता था और जो भी था रियल था, सही था।
सही था। तो चलो अरविंद भैया, आप पहले कंपोनेंट को चेक कीजिए, ये सारे कंपोनेंट हैं, आप चेक कर लीजिए, फिर मुझे बताइए, फिर अनबॉक्स करेंगे।
जी।
देखिए आप,
जी सही है।
ये पावर सप्लाई मदरबोर्ड, ये ओपन तो नहीं है?
जी। नहीं नहीं, सब ठीक है।
चलो तो अरविंद भाई को मैं सारा चीज़ सिखाऊंगा, विंडोज़ फॉर्मेट से लेकर के और जो है ड्राइवर अपडेट तक का, वो भी वीडियो जो है इसी के अंदर में मैं ऐड कर दूंगा ताकि वो सारे भाई सीख सके। साथ में मैं भाई को Manual Bios Setting भी सिखाऊंगा। पहले मैं सारे कंप्यूटर को कर लेता हूँ बिल्ड। कैबिनेट यहाँ पर नहीं रखा था क्योंकि कैबिनेट रखने की यहाँ पे जगह नहीं है, कैबिनेट हमारा बाहर में रखा हुआ है। अब मैं सारे कंपोनेंट को अनबॉक्स करता हूँ। अरविंद भाई तब तक आप बैठ जाइए, लास्ट में आपको दोबारा बुलाऊंगा। तो फर्स्ट हमारा प्रोसेसर होता है, प्रोसेसर, स्टिकर और ये इसका कूलर। ये हमारा एसएसडी और का जो कि गीगाबाइट का है, जो आप यहाँ देख रहे हो, यही वाला। स्पीड इसका बहुत अच्छा है बाकी किसी और कंपनी की अपेक्षा। एसएसडी, रैम आप देख सकते हो सारे के सारे पे सील लगा हुआ है। अब ये रहा दोस्तों मेरा मदरबोर्ड। इस मदरबोर्ड के बारे में डिटेल्स में तो मैंने बहुत सारे वीडियो में एक्सप्लेन किया है, फिर भी मैं आपको एक बार बता देता हूँ। विदाउट ग्राफिक कार्ड का तीन मॉनिटर चला सकते हो, दो डीपी और एक एचडीएमआई, वाईफाई ब्लूटूथ साथ में आते हैं, टाइप सी जो कि आने वाला टाइम सबके लिए टाइप सी होने वाला है। और कभी भी आप लोग मदरबोर्ड परचेज करो तो टाइप सी होना ही चाहिए, क्योंकि भैया जी जो एडिटर लोग होते हैं, एडिटर यानी कि क्रिएटर, क्रिएटर लोगों को जितना ज़्यादा पोर्ट्स मिले उतना ही कम होता है। ऑन बोर्ड पे दो एस एस डी लगा सकते हो, एक यहाँ पे एक यहाँ पे। हीट सिंक आप देख रहे हो वी रैम के ऊपर में कितना मोटा हीट सिंक है, जिनकी वजह से मदरबोर्ड कभी भी आपको हीटिंग का इशू नहीं आएगा। अब बात करता हूँ दोस्तों, अभी अभी मेरे पास में एक दो भाई कॉल किया था, वो मुझे बता रहे थे कि मेरे को साठ हज़ार के अंदर में पीसी बनवाने हैं। तो भैया साठ हज़ार के अंदर में अगर आपको पीसी बनाने हैं तो कभी भी डी डी आर फोर पे नहीं जाना, हमेशा आप डी डी आर फाइव पे जाओ, क्योंकि भाई जैसे जैसे डी डी आर थ्री बंद हो गया वैसे धीरे धीरे करके डी डी आर फोर भी मार्केट से गायब हो जाएगा, चाहे वो ए एम डी वाला हो चाहे वो इंटेल वाला हो। ए एम डी वाले ने तो जब अभी जो नया वाला सीरीज लॉन्च किया तो उसमें तो डी डी आर फोर तो चल ही नहीं रहा, यानी कि उन्होंने बंद कर दी। D D R five base पे ही वो पीसी आप बना सकते हो, डी डी आर फोर पे नहीं। तो इसलिए मैं आप लोगों को बताता जा रहा हूँ कि कभी भी साठ हज़ार से नीचे का पीसी बनाओ या फिर साठ हज़ार से ऊपर का, तो हमेशा डी डी आर फोर पे, पे नहीं जाना, डी डी आर फाइव पे जाना। अब मैं रैम को इंस्टॉल करता हूँ। रैम मेरा लग गया है। अब मैं प्रोसेसर को, ये प्रोसेसर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है भैया जी, क्योंकि प्रोसेसर को लोग बैंड भी कर देते हैं। एक आई नाइन वाला मशीन था जो कि मैंने अरविंद भाई को दिखाया, मदरबोर्ड इस कोने से बैंड हो जाता है, जब आप सही से नहीं लगाओगे बैंड हो जाता है। और कुछ कुछ तो कलाकार भाई ऐसे ऐसे भी है कि क्या ही बताऊँ उनका नाम। लगा करके हमेशा हिला के देख लेने का है। अब प्रोसेसर के कोने पे एक एरो का निशान होता है, जब ये लग जाएगा दबाओगे ये हट जाएगा। अब हमारा एस एस डी ऑरस का, ऑरस का एस एस डी जल्दी मिलता नहीं है भैया मार्केट में, क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा हाई डिमांड होते हैं। और दूसरी सबसे बड़ी चीज़ ये हो जाएगा कि जो मैं दे रहा हूँ इसके अंदर में गीगाबाइट का, गीगाबाइट का हमारा पावर सप्लाई, गीगाबाइट का हमारा मदरबोर्ड है, गीगाबाइट ब्रांड का ही एन वी एम ई। तो इनसे फ़ायदा क्या होगा कि कभी भी जाओगे सर्विस सेंटर में तो सिर्फ मदरबोर्ड और पावर सप्लाई लेके जाइए, बाकी सारा काम आपका हो जाएगा। प्रोसेसर का फ़ैन इंस्टॉल करना है। अरविंद भाई इस फैन को आप उठा के चेक करो तो कितना वेट होगा, अप्रोक्स तीन सौ ग्राम अप्रोक्स। और जो आप आफ्टर मार्केट कूलर लगाओगे वो एक सौ नब्बे ग्राम का कूलर होते हैं। हाँ हाँ वेट ज़्यादा है। आप आफ्टर मार्केट कूलर खरीदो दो हज़ार रुपये का आएगा, उसका वजन कितना होगा एक सौ नब्बे ग्राम, तो उनसे तो ज़्यादा बढ़िया है ना भाई ये। तो कल के डेट में अगर प्रॉब्लम भी आता है तो प्रोसेसर के साथ में प्रॉब्लम आएगा तो ये कूलर आपको ज़रूर चाहिए। तो कहीं से भी कोई भी भाई पीसी बनाना, कूलर ज़रूर अपना ले लेना, या हमेशा हाथ रख के प्रेस करना है। अब ये मेरा हो गया है रेडी कैबिनेट में लगाने के लिए। तो कैबिनेट में लगाने के बाद में आप लोगों को दिखाता हूँ। उससे पहले मैं पावर सप्लाई को कर देता हूँ अनबॉक्स। और इसका भी वारंटी दोस्तों आपको पाँच साल का मिलेगा। और मैं कभी भी कोई भी कंपोनेंट विदाउट ब्रांडेड यूज नहीं करता।
तो ये हमारा है पावर सप्लाई। ये स्टिकर कभी नहीं छुड़ाना चाहिए, ना ये स्टिकर ना ये स्टिकर। अगर ये स्टिकर छूट गया तो फिर आपको वारंटी पे जमा करने जाओगे तो वो लेगा नहीं। आप यहाँ पर भी इसका देख सकते हो, इस जगह में 100 वोल्ट से लेकर के 240 वोल्ट के बीच में 50-60 हर्ट्ज पे ये काम कर सकता है। ओके, तो आपको कभी भी भविष्य में इशू नहीं आएगा। तो फ्रेंड अभी आप कैबिनेट देख सकते हो, फ्रंट पे तीन आर जी बी फैन, टॉप में दो आर जी बी फैन और बैक पे आर जी बी फैन। आप सारे आर जी बी को यहीं से कंट्रोल भी कर सकते हो, ऑन ऑफ भी कर सकते हो। ये पावर बटन का है, और साइड में टेम्पर ग्लास है, और ये एम एस आई का है, मैक्स सीरीज का ये कैबिनेट है। इस तो मैं इस पर सबसे पहले अपना स्टिकर लगा देता हूँ, जो कि मेरा आई फाइव का होता है। हमेशा पंखे का जो राउंड शेप होता है उसके सेंटर पे इसको लगाना चाहिए। जाएगा कहाँ रे बंदे। बाकी हार्ड डिस्क लगाने के देख रहे हो कितना बेहतरीन चीज़ सब दे रखे हैं। इसमें हार्ड डिस्क लगाइए और जस्ट दबा दीजिए। ये हमारा पावर सप्लाई आसानी से इसको लगाने का है। तो फ्रेंड इन चीज़ों में लगाने में मुझे थोड़ा टाइम लग गया, तो लगाने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड अभी हमारा सिस्टम बन के हो गया है रेडी, आप देख सकते हो हमारा पीसी बन के हो गया रेडी। अब मैं इसको करता हूँ ऑन। सही लग रहा है? आप देखो तीन फैन टॉप में, दो फैन ऊपर में, एक फैन बैक में। इसीलिए मैं हमेशा अपने लगभग लगभग सारे वीडियो में बताता हूँ कि कभी भी कैबिनेट चूज़ करो, ऐसे कैबिनेट चूज़ करो जिसमें कि आपको एक रुपये का खर्चा ना करना पड़े। तो ये हमारा पीसी बन के रेडी हो गया। अभी भाई साहब बोल रहे हैं कि एक और रैम लगाने के लिए डी डी आर फाइव, तो हमने एक लगा रखा है, दूसरा अभी हम फिर लगाएंगे। अब इसे मैं करता हूँ बंद। हमेशा एक चैनल छोड़ के एक पे रैम लगाना होता है। तो हमने रैम लगा दी। अगर आप पीसी सही से बनाए हुए रहोगे, अगर बूटेबल पेन ड्राइव आप लगाओगे तो ये बूट ऑटोमेटिकली उठा लेगा। मैं सबको कर देता हूँ साइड में। अब मैं लगाता हूँ मॉनिटर। मैं फिर से पीसी को करता हूँ ऑन, क्योंकि हमें डालना है विंडोज। हमने पेन ड्राइव लगा दिया, जस्ट हम इंस्टॉल करते हैं विंडोज। तो जैसे आप ऑन करोगे ऑटोमेटिकली इसे उठाना चाहिए। जब पीसी बनाओ तो दो तीन बार ये ट्रिप मारेगा, तो इसमें आपने घबराना नहीं है कि भैया जी मेरा जो है पीसी में कुछ आ नहीं रहा है या फिर डिस्प्ले नहीं दे रहा है, तो कई बार थोड़ा सा टाइम लेता है, तब जा कर के वो आपको डिस्प्ले देगा। जैसे कि आप देख सकते हो कितने देर के बाद में ये डिस्प्ले दिया है, और हमारे पास में अभी कीबोर्ड भी नहीं है, ये ऑटोमेटिकली विंडोज लोड कर देगा। कोई भी कंप्यूटर जब फर्स्ट टाइम बनाओगे आप पेन ड्राइव लगा दोगे तो ऑटोमेटिकली वो बूट उठा लेगा। अगर ऐसे नहीं होता है तो या तो कहीं ना कहीं इशू आता है। देखो विंडोज उठा लिया। अब मैं विंडोज कैसे करते हैं, आ जाओ आप भी आ जाओ इधर सीख लो भाई, काम आएगा आपको। जैसे ये विंडोज हो गया, नेक्स्ट, और ये डेढ़ मिनट के अंदर में विंडोज डालना चाहिए, विंडोज टेन प्रो, नेक्स्ट। और ये मैं बताते चलूँ, ये ओरिजिनल विंडोज है, माइक्रोसॉफ्ट के वेबसाइट से डाउनलोड किया हुआ विंडोज। अब हमारा विंडोज इंस्टॉलेशन हो, हो गया है रेडी। अभी आप देख सकते हो एक परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट, देख लो कितना फास्ट में हो रहा है, बीस परसेंट हो गया है। तो चलो दोस्तों इसको कंप्लीट करते हैं, उसके बाद जो है रेंडरिंग टेस्टिंग के लिए भाई से बात करेंगे। तो दोस्तों हमने विंडोज कंप्लीट कर दिया इंस्टॉलेशन। अब हम करेंगे Manual Bios Setting और भाई को भी सिखाएंगे Manual Bios Setting. तो हमारे को इससे के लिए कंप्यूटर रीस्टार्ट करना पड़ेगा। ऑल्ट और एफ फोर का बटन दबाएंगे, रीस्टार्ट एंटर। आप एफ ट्वेल्व को भी बटन दबा सकते हो और डेल का भी दबा सकते हो, लेकिन मैं एफ ट्वेल्व ज़्यादा यूज करता हूँ। तो एफ ट्वेल्व का बटन दबाएंगे, बूट पे जाएंगे, इंटर सेटअप, आप देख रहे हो इंटर सेटअप।
हम्म।
और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे को Manual Bios Setting करने के लिए। अब हम चलेंगे फेवरेट में, F eleven, Manual Bios set हो रहा है, इंटर सेटअप। अब फ्रीक्वेंसी, ये हमारा मैनुअल सेटिंग हो गया। सेव, जो जो आप सेटिंग किए रहोगे यहाँ पर वो शो करेगा, जस्ट यस कर देना है, हमारा Manual Bios Setting हो गया।
हम्म।
तो इन चीज़ों के लिए भैया जी वही लोग करना जिनको कि एक्सपीरियंस हो, क्योंकि कुछ लोग करके लेके आते हैं और फिर उनको प्रॉब्लम आता है। तो Manual Bios Setting करना इतनी मुश्किल नहीं है, आप लोग कर सकते हो।
क्योंकि अभी लेटेस्ट मदरबोर्ड आता है, उनके बायोज अलग अलग होते हैं, तो सारे कंप्यूटर का बायोज का वीडियो बना करके डालना ये बहुत मुश्किल है। अब जो है दोस्तों इसके अंदर में हम लोग काम करने जा रहे हैं, एक्सपोर्टिंग का चेक करेंगे। एक घंटे का वीडियो जो है ये पीसी मेरा जो टाइम लेना चाहिए एक घंटे का, वो सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट तीस सेकेंड चालीस सेकेंड, इससे ऊपर नहीं जाना चाहिए। ठीक है सर, पीसी रेडी हो गया।
हम्म।
आप देखते हैं हमारा कितना रैम वगैरह यूज हो रहा है। परफॉर्मेंस रैम बावन सौ मेगा हर्ट्ज, बत्तीस जी बी रैम आ गया, ये आ गया ना बत्तीस जी बी।
हम्म।
ये आपका प्रोसेसर हो गया, सी ड्राइव हो गया। अब जो है हम इस पीसी के अंदर में दोस्तों अब ये टाइप सी वाला चीज़ लगाएंगे और इससे एक दो एप्लीकेशन हम इंस्टॉल करेंगे, तभी ये स्क्रीन रिकॉर्ड कर पाएगा पूरा कंप्यूटर का। तो फ्रेंड अभी हम करने जा रहे हैं एक्सपोर्ट। अभी हमने टाइमलाइन पे एक घंटा चालीस मिनट का क्लिप रखा है, लेकिन हम एक्सपोर्ट करेंगे एक घंटा दस मिनट का। हमने ड्राइवर अपडेट कर दिया है, लेकिन कभी भी आप लोग ड्राइवर अपडेट करना तो ड्राइवर के साथ में अपडेट करने के बाद पीसी को शट डाउन या फिर रीस्टार्ट ज़रूर कर लेना। तो फ्रेंड हमने अभी पूरा ड्राइवर को कर दिया है इंस्टॉल। अब हम करते हैं एक घंटा के क्लिप एक्सपोर्ट। तो हमने अभी टाइमलाइन पे कितने देर के फुटेज रखे सर?
एक घंटा दस मिनट।
अब हम इसको एक्सपोर्ट कर रहे हैं। अब दो सौ चौंसठ, एक घंटा दस मिनट का क्लिप है। इसका टाइम कितना ले रहे हैं?
पाँच मिनट चालीस सेकंड।
पीसी से आप संतुष्ट हो?
हम्म।
पहले का आपका मशीन था वो कितना देता था?
वो तो बहुत ज़्यादा लेता था।
इसका मतलब ये मशीन तो बहुत लोग आपको देखेंगे। तो आप लोगों को क्या बताना चाहोगे कि इससे महंगा मशीन लेना चाहिए या फिर ये इस रेंज में मशीन?
इस रेंज में मशीन बहुत बढ़िया है ये।
पैसे के हिसाब से बहुत बढ़िया है।
बहुत बढ़िया है।
चलो बढ़िया है। तो इसको हम करते हैं क्लोज, क्योंकि टाइम बिल्कुल परफेक्ट ले रहा है। पाँच मिनट चालीस सेकंड या तीस सेकंड ले रहा था, जो कि इतना टाइम होता ही है। अब यहाँ पे रैम की बातें करें तो यहाँ पे देखो सात जी बी के आसपास रैम उठा रहा है। प्रोसेसर पर ज़्यादा कुछ लोड नहीं है। अब प्रोसेसर में हीटिंग वूटिंग का कोई इशू नहीं है। तो दोस्तों कुछ भाई ऐसे हैं जो कि लोगों को गुमराह करने की कोशिश करते हैं कि भैया जी फोर्टी थर्टीन जनरेशन फोर्टीन जनरेशन बहुत ज़्यादा हिट होता है। ऐसे नहीं है मेरे भैया जी, जो भी I nine में प्रॉब्लम था हीटिंग का, कंपनी ने उसे सॉर्ट आउट कर दिया है। आप लोगों को पता ही होगा, अगर नहीं पता है तो आप जाकर के गूगल पे सर्च कर सकते हो। वो भी I nine में कभी भी I three, I five, I seven में ये हीटिंग वूटिंग का इशू नहीं आया है। तो मैं उन लोगों को बताना चाहूँगा कि भाई जब कभी PC बनाने के लिए जाओ तो हमेशा लेटेस्ट जनरेशन के PC बनाना, क्योंकि भाई पैसे आपको उतना ही खर्च हो रहे हैं। साठ हज़ार से नीचे में कभी भी PC बनवाना तो यही मशीन बनवाना चाहिए। सही बात है सर?
सही बात है।
क्योंकि इस रेंज के PC में आपको कभी भी भविष्य में इशू नहीं आएगा। आप प्रीमियर भी चलाओगे, प्रीमियर भी बहुत अच्छा चलेगा। ठीक है दोस्तों, तो जिन भाइयों को भी PC बनवाना हो, चाहे वो I three हो, आई से आई फाइव हो, आई सेवन हो, I nine हो, कोई भी मशीन हो, twelve generation, thirteen generation, fourteen generation, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। बेस्ट प्राइस में बेस्ट कंप्यूटर बना के आप लोगों को दूंगा। तो edius का डेटा चाहिए, प्रीमियर का डेटा चाहिए, आफ्टर इफेक्ट का डेटा चाहिए, या फिर फोटोशॉप से रिलेटेड कुछ चाहिए, तो सारे चीज़ मेरे पास में लेटेस्ट कलेक्शन में अवेलेबल है, वो भी मैं मेरे से आप लोगों को मिल जाएगा। तो आप लोगों को कुछ भी इस वीडियो से सीखने को मिला है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर करना। तो बाय बाय दोस्तों।